स्थ्री शक्ति, स्थ्री शक्ति जीवन के मजधार में स्थ्री ही स्थ्री की सबसे बड़ी ढाण होती है इस जुमले को सच साबित करने वाली ये हैं जानी मानी समाज सेविका, लेखिका, अध्यापिका और मीडिया कर्मी वर्तिका नंदा जिन्होंने अपना पूरा जीवन औरतों के उत्थान के लिए समर्पित कर दिया है भारत के माननिय राश्टपती के हाथों स्त्रीशक्ती पुरुसकार पाने वाली वर्दिका नंदा से आये कुछ पाते करते हैं यह सलमे की लंबी याप्ता रही नबे की दर्शक में जब मैं एक टेलिवेशन चैनल के साथ जोड़ी थी जो हिंदुस्तान का उस समय का सबसे बड़ा टेलिवेशन चैनल था मुझे मौका मिला कि मैं इस देश की शायद पहली ऐसी पत्रकार बनी जिससे क्राइम बीट का हिट बनाया गया और उस तोरान कई कटनाओं ने मुझे पर काफी असर डाला कुछ ही कैसे डावरी केसे को मैंने कवर किया जिसमें की जली हुई हालत में महिलाओं को देखा और बहुत ग्रूसम सिथी में देखा दूसरा प्रभाव हुआ जब मैं पीएशडी कर रही थी और मैंने अपना विशह लिया कवरिज ओफ रेप केसे बाई प्रेंट मीडिया उस समय भी लगातार काम करते करते जिन विक्टिम्स को मैंने देखा मुझे लगा कि हम जो देखते हैं और जो कहते हैं सचाई उससे बहुत आगी होती है जब मैं कविताओं के संकलन पर काम करने लगी और किताब जब मैं छपने दे रही थी मैंने ये महसूस किया कि मेरे चाहने या ना चाहने के बावचूद जदातर कविताओं अपराद के आसपास की हैं और मैंने उसका नाम रखा थी हूं रहूंगी और तब इस कविता को मैंने लिखा नानक पुरा कुछ नहीं भूलता इस फिल्म को बनाने के बाद जब मुझे बार बार देश भर से बहुत से महिलाओं की फोन आने लगे चिठ्टिया आने लगी तब मुझे महसूस हुआ कि दर्द वाखई उससे भी कहीं ज़्यादा है जो मैंने महसूस किया था मैं बार बार कोशिश करती रहीं कि फिल्म के जरीए या कविताओं के जरीए या अपने लेखन के जरीए इस समाच की हर और अरत को और हर एक ऐसे पुरुष को जो बराबरी पर कोई भी भरोसा रखता है या महिला पर हिंसा ना करने पर भरोसा रखता है उन लोगों को जोड़ कर किसी हिम्मत की एक महौल को बनाया जाए कहने को 498 ये है, कहने को Domestic Violence Act है और जब उसका इस्तिमाल करती है तो Defamation शुरू होती है कि वो शायद मिस्यूज कर रही होगी ये तमाम सवाल उन कानूनों के लिए क्यों नहीं आते जिनका इस्तिमाल और दुरूपयोग पुरुश करता रहा और क्या कोई possibility है, क्या सरकार ये ensure कर सकती है कि जो victims हैं उन्हें mainstream मिला जाए victim से पूछा जाए, इस system में कमी क्या है क्या बदला जाए, कैसे बदला जाए, कहां से बदला जाए इस देश में कोई और नयाय हो या ना हो इस देश में देविक नयाय divine justice आज भी काम करता है इसलिए मैं सलहाय ये देती हूँ कि सबसे पहले अपनी हिम्मत को बांध लीजे ये जान लीजे किस तरह की साज़िशें होंगी, बार बार होंगी क्योंकि सच के साथ खड़े होने में समय भले ही लगता हूँ लेकिन सच जानने के बाद जो लोग साथ खड़े होते हैं वो तांउम्र साथ निभाते हैं फ्लेविया मैंने आपकी किताब पढ़ी है और मैं ये मानती हूँ कि ये हमारे वक्त का बहुत जरूरी डॉक्यूमेंट है निमिस्टिक वाइलन्स पर इस तरह से खुलकर इतनी हिम्मत के साथ बहुत कम महिला उने लिखा है एक बात और है फ्लेविया जब मैं आपकी किताब पढ़ रही थी बार बार ख्याला रहा था मुझे एक कहावत है जो ये कहती है कि अगर एक महिला दूसरी औरत का साथ नहीं देती तो उसके लिए नरक्त में जगा वाकई में संभली हुई रहती है आप जिसी महिलाएं जो और दूसरी महिलाओं का साथ दे रहे हैं उन्हें देखकर वाकई मन में तसली होती है क्योंकि अगर हर तीसरी औरत प्रिडित है तो बागी दो महिलाओं का एक काम बनता है कि वह उनका साथ नहीं और जो लोग इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, जो पुरुष इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, मैं उन पुरुषों को सलाम करना चाहूंगी, जिन्होंने आगे बढ़कर महिलाओं की हिम्मत को वागे बढ़ाया है, ऐसे पुरुषों की कोई कमी नहीं, जिन्होंने अच् के भी ही सच मुठी में पढ़ा आसमान में इसके बावचूद मैं अपने पंख खुद बनूगी और कहूंगी मैं थी मैं हूं और मैं हमेशा रहूंगी